दोस्तों, जैसा कि आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी कि सपने में अगर आपको सांप दिखता है तो इसका क्या मतलब होता है। आज का वीडियोस आपको पूरा मैं बताऊंगा कि Sapne Mein Saamp Dekhna, जैसे कि काले रंग का अगर सांप आप देखते हो या फिर आप किसी भी कलर का सांप देखते हो तो उसका क्या रीज़न और क्या कारण होता है, कौन सा सपना ऐसा है जो शुभ होता है और कौन सा सपना ऐसा है जो अशुभ होता है। साथ में दोस्तों उस सपने का मतलब जो फल मिलेगा वो कितने समय में मिलेगा, इस वीडियोस में हम आपको पूरा का पूरा डिटेल्स देंगे। खुद के एक्सपीरियंस से, थोड़ा बहुत इंटरनेट से नॉलेज इकट्ठा है, सब चीज़ें मिलाकर जो रिजल्ट निकलता है वही हम आपको यहाँ पर इस वीडियोस में बताने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप एक शिव भक्त हैं, शिवलिंग पूजते हैं, शिव भक्त हैं, तो दोस्तों आपको अगर आप सांप देखते हैं जैसे कि काले कलर का, तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे लोग आपको ये कहते हैं कि शुभ होता है। जी हाँ दोस्तों, ये शुभ तो होता है, लेकिन उसके डिपेंड कैसा सांप आपने देखा है। अगर सांप आपने क्रोधित अवस्था में देखा है तो दोस्तों उसका रीज़न थोड़ा अलग होता है। सांप को अगर आपने शांत अवस्था में देखा है तो उसका रीज़न अलग होता है। सांप ने अगर आपको परेशान कर रखा है या फिर आपके घर में बार बार आ रहा है, उसका रीज़न अलग होता है। तो इतने रीज़न होने के बाद आप भी लोग पूछने वाले जो होते हैं वो भी बहुत सारे रीज़न लाते हैं, तो उसका भी सही मतलब होता है, क्योंकि हर इंसान को सपने में सांप अलग-अलग दिखता है या नहीं, ये नहीं है कि हर बंदे को एक जैसे ही सांप सपने में दिखाई देगा। अगर आपको शांत और अच्छे से सांप दिखाए, आपको कोई खतरा नहीं है, उससे आप डर नहीं रहे, तब दोस्तों आप इस मतलब समझते हैं कि आपके जो सपने में सांप आया है वो भी काले रंग का, तो आपकी जो तरक्की है वो लाजमी होने वाली है। किसी भी सफल में आपको खुशहाली मिलने वाली है, आपकी ज़िंदगी में खुशी आने वाली है। वहीं अगर आप गुस्से में या कुछ ऐसा आप देख रहे हैं जिससे कि आप खुद परेशान हैं, तो दोस्तों वहाँ पर आप ये मान के चलिए कोई ना कोई आपकी मुसीबत आने वाली है और उसके लिए आपको शिव मंदिर जाना चाहिए। वहाँ पर शिवलिंग पर आपको जल अभिषेक प्रार्थना करें, जिससे कि आपकी वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से अगर आपको कोई अलग कलर्स के सांप दिखते हैं तो इसका मतलब तो दोस्तों आपको मुसीबत आने वाली है। डिपेंडिंग ऑन कि कब आपका जो सपना आया है वो है कि कितने समय में वो मुसीबत आएगी और कितने समय तक वो मुसीबत रहेगी। दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं कि जैसे सांप आपके सपने में दिखा, तो जैसे कि रात के बारह बजे बजे उसके बाद का जो टाइम है जब आपको सांप दिखा है, तो दोस्तों इसका जो आपको छः महीने के अंदर फल मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप छः बजे के बाद या फिर पाँच बजे के आसपास जो सपना देखते हैं उसका फल आपको एक महीने के अंदर देखने को मिलेगा। लेकिन दो रात का बारह बजे का समय उससे पहले पहर के देखा जाता है जो सपना आता है, उसका डिपेंड ज़्यादातर आपको कोई फल नहीं मिलता है अगर आपको कोई सा भी सपना दिखाओ तो किसी भी तरीके से। तो यहाँ पर ये इम्पोर्टेंस है कि आपको सपना कब और कैसे दिखाए ये, और सपने का जो सांप दिखने का मतलब है, अगर आपको काला सांप दिखा है और आप ऊपर से शिव भक्त है, शिव की पूजा करते हैं, तो ज़रूर दोस्तों आपको दूसरे दिन शिव मंदिर जाना चाहिए और शिवलिंग पर अपने वार के हिसाब से आपको जल अभिषेक और शिवलिंग पर जल पात्र और बेल पत्र का जो चढ़ाना चाहिए, जिससे आप उनसे प्रार्थना करके अपना जो भी है वो मांग सकते हैं, जिससे कि शिव प्रसन्न होंगे और आपकी प्रॉब्लम्स अगर प्रॉब्लम वाली है तो वो नहीं आएगी, और अगर आपका शुभ वाला सपना है तो जल्दी ही पूरा हो जाएगा। तो आपको कैसे भी दोनों ही अवस्थाओं में शिव मंदिर जरूर जाना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप इस तरीके से सपने से रिलेटेड देखना चाहते हैं वीडियोस तो एक ज़रूर कमेंट करिएगा। जो भी इसको वीडियो को यहाँ पर देखना इतने तक आया है, पूरा वीडियोस देखा है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप किस कमेंट करें कि किस तरीके का आपको सपना आया है और आप सपना अगर पहले कभी आया लाइफ में और उसका अनुभव क्या रहा है, आप सही है या इसका उल्टा हो रहा है। तो दोस्तों ये आप कमेंट अपने अनुभव भी आप इस कमेंट में लिखेंगे, जिससे कि लोगों को ये पता चलेगा। मैं कोई कमेंट डिलीट नहीं करूँगा कि हाँ भाई ये सही बात है या फिर ये गलत बात है। ये भी आप लिख सकते हैं कमेंट में कि जो आपके अनुभव उसके बाद हुए हैं वो कैसे रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।